हेलो एफ्रिवन आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी बेबी फ्रॉक विद यूजिंग ओल्ड जीन मेरे पास एक पुरानी जीन पड़ी थी जो टाइट हो गई थी तो मैंने उसकी स्टिचिंग खोल लिये उसके दोनों नीचे की लैग वो ले लिये जिसकी बेबी की फ्रॉक अच्छे से बन जाएगी हमें में इसको उल्टा कर लूँगी उल्टा करके अब हम इसकी कटिंग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम इसको इकवल इनके दोनों पलों को रख के इसको four fold कर लेंगे अच्छे से four fold करने के बाद अब inch tape लेके मैं पांच का इसका तीरा जो है व लेंगे शोल्डर पे निशानी लगाने के बाद हम इसके अच्छे से गुलाई कर लेंगे, आइ अरॉंड एक इंच लेके हम इसको गोल बना लेंगे और जो में गले की लेंट लूँगी वह में लूँगी धाइंच, हम आरमली तीन लेते हैं, बड़े की घुन लेंगे ठाई इसको भी हम सरकल में ड्रा करके अब इसकी हम करेंगे कटिंग सबसे पहले शोल्डर है उसको कट कर लेंगे यह थोड़ा मोटा होता है तो आप डौल दो लियर भी कट कर सकते हो अगर चार एक साथ नहीं हो रहा अगर चारों हो रहा है तो वैल एंड गुड है अब हम गले की भी ऐसे ही सेम कटाई है जो वो कर लेंगे अल्मॉस्ट जो फ्रॉक है हमारी रेडी है मैंने जादे जादा इसमें कुछ और नहीं करना है तो अब यह कटिंग हो चुकी है हम जो इसकी सिलाई के लिए भी है मैंने थोड़ा ही क्योंकि कपड़ा थोड़ा था इसलिए मैंने थोड़ा ही चोड़ा है राउंड हाफ और वन इंच की मैं जो सिलाई है इसमें लगाओंगी अब मैंने इसको खोल के देखा तो मुझे थोड़ा जो गला है उसका वो थोड़ा सही नहीं लग रहा था तो मैंने सोचा कि इसकी थोड़ी सी और कटिंग कर देती हूँ तो इसलिए मैंने थोड़ी सी गले की गुलाई बनाने के लिए इसको सीधा करके गले की थोड़ी सी कटिंग कर दी है जिसे की गला है जो बहुत ही अच्छा लगेगा नहीं तो वैसे वो थोड़ा सा टेड़ा बन रहा था अब मैं इसके जो उपर से शोल्डर से उसको सिलाई लगा लूँगी यह अटेच करने के बाद कुछ ऐसे दिखाई अब जो साइड के बाजू है उनको भी सिलाई लगा लूँगी मैंने इसमें स्लीव नहीं लगानी है स्लीव लैसी रखना है तो इसलिए मैंने इसके स्लीव में सिलाई लगा लिये कॉर्णर पे अब डबल फोल्ड करके लगा सकते हो ताकि जो इसकी जो धागे है वो बार निकले जब हम वाश करें तो अब मैं क्या करूंगी जो इसका गला है उसकी गुलाई से इसको डबल फोल्ड कर लूँगी अगर आपने एक्स्ट्रा से लगाना है इसमें कपड़ा तो आप लगा सकते हो मैंने ऐसे फोल्ड कर लिया क्योंकि छोटे बच्चे का चोटा सा गला है तो यह ऐसे ही अच्छा लग रहा है तो अब फाइनल फिनिशिंग रह गई है इसमें हम इसको खोल के अब मैं इसकी जो साइड से दोनों इसमें भी से गुलाई में हमें इसमें सिलाई लगा लूँगी तांकि जो फ्रॉक है वो पूरी रैडी हो सके इसको दोने तरब से कि मैं मशीन से स्टिच कर लूँगी स्टिच करने के बाद हमें इसको सीधा कर लूँगी जिससे कि ये कुछ इस तरह से दिखाई देगी है इसको अच्छे से इसकी जो सिलाई है ये जीन जीन का कपड़ा है तो इसलिए थोड़ी सी ये सकत कपड़ा है इसको हम अच्छे से और जस्ट कर लेंगे कीच के तो जिससे की फिनिशिंग है बहुत अच्छी है कि जब मैं इसको प्रेस कर लेंगे तो ये और भी अच्छा हो जाएगा कपड़ा ये देखो कुछ ऐसा लुक आ रहा है मुझे थोड़ा सिंपल लग रहा था तो मैंने जो जीन का जो कॉर्णर है कॉर्णर कट किया था जो सिलाई लगी होती है हार्ड कॉर्णर होता है तो इससे मैं थोड़ी सी डिजाइनिंग करूंगी नेक पे तो मैं इसको एके करके नेक पे शिफ्ट करूंगी नेक पे लगा रही हूँ अभी ऐसे सरकल जैसे जैसे गला है वैसे वैसे इनको shift कर दूँगी मैं जिसे की थोड़ा attractive look लगेगा थोड़ी simple नहीं लगेगी frog तो इसलिए मैंने ये लगाया अब इनको मैं सिलाई करके अब मुझे अब भी थोड़ा simple लग रहा था तो मैंने जो कुछ corners वो बचे हुए थे तो मैंने नीचे भी attach करने चाहें ये मैंने कुछ flower वाली lace ली है तो ये flowers भी मैं cut करके एक एक जो मैंने उपर corner से लगाए हैं उन पे adjust कर दूँगी जिससे की finishing आएगी बहुत ही अच्छी जो फ्रॉक है हमारी attractive लगेगी देखो flowers रखते सारी ये कितनी अच्छी और attractive लग रही है सबी एक एक करके flowers को मैं cut करके इनको लगा लूँगी इनको आप चाहो तो glue गन से भी लगा सकते हो चाहो तो आप सिलाई भी कर सकते हो मैंने इनको सिलाई करके लगाया ऐसे नीचे मैं designing बना लूँगी same मिरे पास चार बचे थे cutting तो चारो के चारो मैंने use कर लिए मैंने सोचा क्यों fake ने तो मैंने चारो ही लगा दिए और नीचे चार उनके flowers भी लगा दिए इनके फाइनल लुक है बहुत ही अच्छा आ रहा ऐसा लग रहा जैसे हमने ready made frock ली है कोई क्या ही नहीं सकता कि पुरानी जीन से बनाई है ये देखो कितना अच्छा लग रहा आपका बच्चा भी है जो वो बहुत खुश हो जाएगा गर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेर जरूर करना और आप भी बना के देखना ओके फ्रेंट्स बाई बाई ठैंक यू